दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। में देखिए, बिहार दिवस पर स्कूली बच्चों को सौगात, राज्य के पर्यटन स्थलों पर तीन दिन प्रवेश मुफ्त। जी देखिए, बिहार दिवस के अवसर पर इस साल राज्य के बच्चे तीन दिनों तक प्रदेश के महत्वपूर्ण पर्यटन स्थलों के मुफ्त सैर कर सकेंगे। यही नहीं, पटना चिड़ियाघर भी उनके लिए खुले रहेंगे। यहाँ वे तीन दिनों तक मुफ्त प्रवेश कर सकेंगे। साथ ही आम लोग पटना के सिनेमा घरों में चुनिंदा फिल्में मुफ्त में देख सकेंगे। बिहार म्यूजियम के महानिदेशक अंजनी कुमार सिंह की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया है। बैठक में सभी विभागों को अलग अलग जिम्मेवारी सौंपी गई है। बिहार दिवस का आयोजन बाईस, तेईस और चौबीस मार्च को पूरे प्रदेश में आयोजित होगा। वहीं इस वर्ष यह युवा शक्ति बिहार की प्रगति थीम पर आयोजित किया गया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के तीन लाख पैंतालीस हजार छात्राओं को मिलेंगे दस दस हजार रुपये। जी देखिए, राज्य भर के तीन लाख पैंतालीस हजार सात सौ पैंसठ छात्राओं को दस दस हजार रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा। जानकारी के लिए बता दें कि इंटर के विज्ञान, वाणिज्यिक और कला संकाय में उत्तीर्ण छात्राओं को मुख्यमंत्री बालिका इंटरमीडिएट प्रोत्साहन योजना के तहत दस दस हजार रुपये की राशि दी जाती है। इसका लाभ उन्हीं छात्राओं को मिलता है जो अविवाहित हो। छात्रवृत्ति के लिए बिहार बोर्ड से तीनों संकाय में उत्तीर्ण छात्राओं की सूची उपलब्ध करवा दी गई है। जो छात्रा प्रोत्साहन राशि के लिए रजिस्ट्रेशन करेगी उसकी पूरी जांच की जाएगी। वहीं छात्राओं की ओर से दी गई तमाम सूचनाओं का सत्यापन किया जाएगा। इसके बाद छात्रा के रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर तथा ईमेल आईडी पर यूजर आईडी और पासवर्ड भेजा जाएगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में घर बनाना होगा महंगा, ईंट के बढ़ेंगे दाम, सरकार टैक्स वसूलेगी, जो नहीं देंगे वो बंद होंगे, ईंट भी होगी जब्त। जी देखिए, बिहार में जल्द ही घर बनाना महंगा होने वाला है। राज्य में ईंट के दाम बढ़ने वाले हैं। नीतीश सरकार ने टैक्स नहीं चुकाने वाले ईंट भट्टों के खिलाफ कार्रवाई का मन बना लिया है। उन्होंने एक सप्ताह की मोहलत देते हुए अंतिम चेतावनी दी गई है। इस अवधि में अगर वे टैक्स का भुगतान नहीं करते हैं तो ईंट भट्टे को बंद कर दिया जाएगा। यही नहीं, उनकी तमाम ईंटों को भी जब्त कर लिया जाएगा। इसका सीधा असर आम जनता पर पड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक राज्य भर में बड़ी संख्या में संचालित ईंट भट्टे टैक्स नहीं चुकाते हैं। ऐसे भट्टे संचालकों पर सरकार सख्ती करने जा रही है। इसके बाद संचालकों को ईंटों पर टैक्स हर हाल में चुकाना पड़ेगा। इसका सीधा असर ग्राहकों पर पड़ेगा। ईंट भट्टा संचालक टैक्स की राशि ग्राहकों से वसूलेंगे। ऐसे में घर बनाने की लागत और महंगी हो जाएगी। खबर में देखिए, बिहार में जल्द होगी जूनियर इंजीनियर के पदों पर भर्ती, बहाली के लिए नए सिरे से निकलेगा विज्ञापन। जी हाँ देखिए, बिहार सरकार ने पटना हाईकोर्ट में हलफनामा दायर कर कहा कि जल्द ही राज्य के विभिन्न विभागों में जूनियर इंजीनियर की बहाली होगी। इसके लिए करीब छह हजार तीन सौ नवासी पदों पर नए सिरे से विज्ञापन जारी किया जाएगा। वहीं देखिए, कोर्ट ने राज्य सरकार की ओर से दायर हलफनामा को मंजूर करते हुए बहाली नियमों में बदलाव कर नए सिरे से बहाली विज्ञापन प्रकाशित करने का आदेश दिया है। इसके पहले कोर्ट ने राज्य में जूनियर इंजीनियर की बहाली के लिए निर्धारित नियमों को चुनौती देने वाली कई रिट याचिकाओं पर एक साथ सुनवाई की और सभी रिट याचिका को निष्पादित कर दिया। जानकारी के लिए बता दें कि याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया कि प्रकाशित विज्ञापन में जो शैक्षणिक योग्यता दी गई है वह कानूनन गलत है। यह सुप्रीम कोर्ट के फैसले के भी खिलाफ है। कोर्ट को बताया गया कि एस आई सी टी से मान्यता प्राप्त डिप्लोमा संस्थानों से पास छात्रों को बहाली में भाग लेने के संबंध में वर्ष दो हज़ार उन्नीस में प्रकाशित विज्ञापन में किया गया है, जबकि डीएम यूनिवर्सिटी सहित राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त डिप्लोमा संस्थानों को एस I T के बजाय यू जी सी से मान्यता लेना है। डिप्लोमा कोर्स के लिए एस I T से मान्यता लेना नियमित जरूरी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने भी यही आदेश दिया है। अगली बड़ी खबर में देखिए, बिहार में ढाई हजार करोड़ खर्च कर बनेगी उनतीस जिलों की सड़कें, पहले चरण में बनेगी एक सौ पैंसठ ग्रामीण सड़क। जी हाँ देखिए, बिहार में ग्रामीण सड़कों के लिए केंद्र सरकार ने बड़ी राशि आवंटित की है। इस राशि से बिहार करीबन ढाई दर्जन जिलों में स्वीकृत ग्रामीण सड़कों के निर्माण की रफ्तार जल्द तेज होगी। ये सड़कें अधिकतम पंद्रह किलोमीटर तक लंबी है। इस राशि से इन सड़कों के निर्माण के साथ ही सैकड़ों की संख्या में छोटे बड़े पुल का भी निर्माण किया जाएगा। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत इन सड़कों के निर्माण की प्रक्रियाएं जल्द धरातल पर उतरेगी। इसके लिए बिहार सरकार के ग्रामीण कार्य विभाग ने पाँच से पंद्रह करोड़ लागत वाली इन परियोजनाओं के लिए राशि जारी कर दी है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अरवल, बांका, भागलपुर, बेगूसराय, भोजपुर, बक्सर, छपरा, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, गया, गोपालगंज, जहानाबाद, कैमूर, कटिहार, खगड़िया, किशनगंज, मधेपुरा, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, रोहतास, सहरसा, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, सुपौल, वैशाली एवं पश्चिमी चंपारण जिलों में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत स्वीकृत पथों एवं पुलों के लिए परियोजनाओं को स्वीकृति दी गई है। खबर में देखिए, बिहार के सभी पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों में होगी कनीय अन्वेषकों की भर्ती। जी देखिए, राज्य सरकार ने हर प्रखंड में कनीय क्षेत्रीय अन्वेषकों की नियुक्ति की योजना तैयार कर ली है। इस संबंध में नियुक्ति का प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा गया है। वहां से सहमति मिलने के बाद नियुक्ति की अधियाचना कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। योजना एवं विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणेश चावला ने बताया कि हम अपने स्तर से तैयारी कर रहे हैं। पिछले दिनों विभाग ने सभी प्रखंडों में एक एक कनीय क्षेत्रीय अन्वेषकों की नियुक्ति का निर्णय लिया था। विभाग के निर्णय के आधार पर ही अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय के तहत कनीय क्षेत्र अन्वेषकों के सूबे के प्रत्येक प्रखंड में एक एक पद का सृजन किया जाना है। साथ ही आपको बता दें कि मंजूरी के बाद भर्ती परीक्षा बी एस एस सी लेगा।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार में फर्जी डिग्री के सहारे नौकरी पाने वाले शिक्षक की गिरफ्तारी के आदेश, चौबीस सौ से ज्यादा टीचर जाएंगे जेल। जी हाँ देखिए, बिहार में फर्जी डिग्री के सहारे नियोजित शिक्षक की नौकरी लेने वाले तत्काल गिरफ्तारी के आदेश जारी कर दिए गए हैं। निगरानी ब्यूरो ने सभी जिलों को निर्देश जारी कर दिया है कि वैसे सभी नियोजित शिक्षकों को गिरफ्तार किया जाए जिनके खिलाफ एफ I R दर्ज है। वहीं जिनकी डिग्री का सत्यापन लंबित है उनकी जांच भी जल्द पूरा कर लेने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में अब तक चौबीस सौ एक ऐसे शिक्षक की पहचान हो चुकी है जिन्हें फर्जी डिग्री के सहारे नौकरी हासिल की है। ऐसे लोगों के खिलाफ अब तक ग्यारह सौ छियानवे एफ I R दर्ज कराई जा चुकी है। नियोजित शिक्षकों की नियुक्ति के में जाँच का सिलसिला दो हज़ार पंद्रह से ही चल रहा है, लेकिन उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई है इसकी खबर निगरानी ब्यूरो को नहीं है। निगरानी ब्यूरो को ही शिक्षकों की जांच का जिम्मा मिला था। अब निगरानी विभाग ने सभी जिला पुलिस से ये जानकारी मांगी है कि जिनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज हुई है वैसे शिक्षक अभी कहाँ है। निगरानी ने यह भी पूछा है कि अब तक उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई है। बड़ी खबर में देखिए, साइबर क्राइम पर नकेल कसने की तैयारी, बिहार में जल्द खुलेंगे चौवालीस नए साइबर थाने। जी देखिए, बिहार में तेजी से बढ़े साइबर अपराध के मामलों को लेकर सरकार गंभीर हो गई है। साइबर अपराधी आम लोगों के साथ साथ सरकार के बड़े बड़े अधिकारियों को अपना निशाना बना रहे हैं। कोरोना काल के दौरान हुए डिजिटलाइजेशन ने साइबर अपराधियों को और भी ज़्यादा बढ़ावा दिया है। अब बिहार सरकार ने साइबर अपराधियों पर नकेल कसने के लिए बड़ा फैसला लिया है। बिहार सरकार ने राज्य भर में चवालीस नए साइबर थाने को खोलने का निर्णय लिया है। बता दें कि सरकार बिहार के अड़तीस जिलों के अलावा दो पुलिस जिला और चार रेल जिला में भी साइबर थाना खोलने जा रही है। बताया जा रहा है कि हर थाने में एस पी के स्तर पर एक एक इंस्पेक्टर की नियुक्ति की जाएगी। साथ ही इन थानों के लिए पहली बार सरकार ने साइबर डी आई जी पद का भी सृजन किया है। वहीं इन साइबर थानों में केवल साइबर से जुड़े मामलों की शिकायत ही दर्ज होंगे। बिहार में तेजी से बढ़ रहे साइबर फ्रॉड पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने यह फैसला लिया है। में देखिए, बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से होगी गैस की सप्लाई, जाने कब से पूरे होंगे प्रोजेक्ट। जी देखिए, बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से गैस की सप्लाई की योजना पर काम चल रहा है। अभी बिहार के ऐसी आठ परियोजना पर काम हो रहा है। अगले पाँच से सात साल में बिहार के सभी शहरों में पाइपलाइन से रसोई गैस की आपूर्ति करने का लक्ष्य रखा गया है। लेकिन बिहार में चल रही कई परियोजना समय से नहीं चल रही है। दो हज़ार चौबीस तक पूरी हो जाने वाली परियोजनाएं अब दो हज़ार अट्ठाईस तक पूरी होने की बात कही जा रही है। देखिए, बिहार में शक्ति प्रदर्शन के लिए तैयार पार्टियां। पच्चीस फरवरी को बिहार के वाल्मीकि नगर और पूर्णिया से पक्ष विपक्ष आमने सामने, दोनों के लिए चुनौती भरी रैली।
यदि
देखिए, पच्चीस फरवरी का दिन भाजपा और महागठबंधन दोनों के लिए निर्णायक दिन होगा। यह दिन दोनों के लिए शक्ति प्रदर्शन का दिन है, क्योंकि महागठबंधन सात पार्टियों के साथ पूर्णिया में रैली कर रहा है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी अमित शाह की रैली वाल्मीकि नगर और पटना में कर रही है। अब ऐसे हालात में दोनों सत्तारूढ़ दल और विपक्ष के सामने अपनी ताकत दिखाने का एक बड़ा मौका है। यानी कि परीक्षा भी उसी दिन होगा और परिणाम भी उसी दिन आ जाएंगे। जिनकी सभा में सबसे ज्यादा भीड़ होगी, समर्थन होगा, उसे बिहार के लिए मजबूत माना जा सकता है। ऐसे में दोनों तरफ से तैयारियां शुरू हो चुकी है। दोनों तरफ से जन समर्थन से लेकर भीड़ जुटाने तक की तैयारी चल रही है।
आपको
बता दें कि पच्चीस फरवरी को देश के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पटना में स्वामी सहजानंद सरस्वती जयंती समारोह में शिरकत करने पहुंचेंगे। यहां पहुंचने का उनका समय दोपहर के बाद का होगा। वहीं अमित शाह इससे पहले वाल्मीकि नगर में एक बड़ी जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़े नेताओं को अलग अलग क्षेत्रों में बड़े बड़ी जनसभाएं करने का टास्क दी हुई है। अमित शाह ने पूरी तरह से बिहार को फोकस किया है और यही वजह है कि अमित शाह लगातार बिहार में अपनी जनसभाएं कर रहे हैं। वहीं देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव सात दलों के साथ महागठबंधन महारैली पूर्णिया में करने जा रहे हैं। इसकी तैयारी को लेकर महागठबंधन के सभी दल जुड़ चुके हैं और जाहिर सी बात है कि मुकाबला भाजपा के साथ है। ऐसे में थोड़ी भी कमी महागठबंधन के लिए फजीहत साबित होगी, क्योंकि भाजपा अपनी रैली अकेले कर रही है और महागठबंधन की रैली सात दलों को हो रहा है। ऐसे में हर दल अपने जी जान से जुटा है कि किसी भी तरह से महागठबंधन कमजोर ना पड़े। कि बिहार को नहीं मिलेगा विशेष राज्य का दर्जा, निर्मला सीतारमन ने साफ किया और बीजेपी लालू नीतीश पर भी बरसी। जी हाँ देखिए, बिहार को केंद्र से विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने यह स्पष्ट कर दिया है। उन्होंने कहा कि अब किसी भी राज्य को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा। इसके बाद बीजेपी ने आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी निशाना साधा है। पूर्व डिप्टी सी एम सुशील कुमार मोदी ने वित्त मंत्री की बातों का समर्थन करते हुए कहा कि जब लालू और नीतीश केंद्र में ताकतवर मंत्री थे तब बिहार को विशेष राज्य का दर्जा क्यों नहीं दिला पाए। वहीं देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने शुक्रवार को ओडिशा के भुवनेश्वर में मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि केंद्र अब किसी भी राज्य के विशेष दर्जे की मांग पर विचार नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि यह वित्त आयोग की राय है। बता दें कि बिहार और उड़ीसा जैसे राज्यों की ओर से लंबे समय से विशेष दर्जे की मांग की जा रही है। पिछले दिनों बिहार के सी एम नीतीश कुमार ने केंद्रीय बजट प्रतिक्रिया देते हुए भी यह मांग दोहराई थी। खबर में देखिए, बिहार में अब आना जाना होगा और आसान, अस्सी नए रूटों पर चलेगी बसें। जी हाँ देखिए, बिहार में विभिन्न शहरों और कस्बों से आवागमन और आसान होने वाला है। राज्य भर में अस्सी नए मार्गों पर अब बसों का परिचालन हो सकेगा। इन मार्गों का निर्धारण करके इसकी अधिसूचना परिवहन विभाग ने जारी कर दी है। तय मार्ग पर परिचालन के लिए बसों को परमिट जारी होगा। जिलों की मांग और लोगों की सुविधाओं को देखते हुए राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। में देखिए, नीतीश कुमार का बड़ा तोहफा, एम्स में आने वाले मरीजों के अटेंडेंट को भी मिलेगी यह सुविधा। जी देखिए, बिहार वासियों को जल्द ही एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। अब उन्हें अपने इलाज में लाखों खर्च नहीं करने होंगे, न ही अस्पताल में एडमिट होने के बाद रहने सहने की समस्या का सामना करना होगा। अब इन सभी समस्याओं को लेकर बिहार सरकार और स्वास्थ्य विभाग के मंत्री तेजस्वी यादव ने बड़ा फैसला लिया है। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव से राज्य के दूर दराज के आकर राजधानी पटना में अस्पतालों में इलाज करवाने वाले मरीजों और उनके परिजनों को बड़ी राहत देने का निर्णय किया है। नीतीश और तेजस्वी ने यह फैसला किया है कि पटना के नामी और काफी भीड़ भाड़ वाला अस्पताल एम्स में मरीजों के परिजनों को ठहरने और अब पहले से और अधिकतर सुविधा दी जाएगी। इसको लेकर उन्होंने राज्य सरकार की तरफ से पच्चीस एकड़ जमीन एम्स को देने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना एम्स में मरीजों के परिजनों के लिए पाँच सौ बेड का एक कमरा बनाने का फैसला किया है। इसके लिए पटना एम्स को पच्चीस एकड़ अतिरिक्त जमीन राज्य सरकार की ओर से दी जा रही है। वैसे तो यह अस्पताल केंद्र सरकार के अधीन आता है, लेकिन अब इसको लेकर राज्य सरकार और सी एम नीतीश ने यह फैसला किया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।